Welcome to JK toppers. So कैसे हो आप सब? अच्छे होंगे। प्रिपरेशन कैसी चल रही है? तो अच्छी ही चल रही होगी क्योंकि डेली हमारी क्लासेस जो JKP BORDER BATTALION की और जेकेएसएसबी वाइल्ड लाइफ की चल रही है, ठीक है। सो मैंने आपको एक अपडेट भी दी ही दी थी कि जिन स्टूडेंट्स ने एसएससी एमटीएस में जिन स्टूडेंट्स ने अप्लाई किया है, ठीक है, उनका भी जो एग्ज़ाम है वो जल्द ही आने वाला है, जो कि डेट अनाउंस कर दी है, ठीक है। फिफ्थ में सॉरी फिफ्थ जून से वो पेपर स्टार्ट होने वाले हैं, ठीक है। तो आइए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा जो टॉपिक है jkp BORDER BATTALION पे कुछ मैं एमसीक्यूज़ लाई हूँ जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। कुछ स्टूडेंट्स बोलते हैं मैम इजी है, तो कुछ स्टूडेंट्स बोलते हैं कि मैम ये टफ है, ठीक है। इस तरह के क्वेश्चन नहीं पूछे जाते, देखा। तो इसी तरह से आपके क्वेश्चन ये पूछे जाते हैं, आप बस एक जगह इधर उधर की बातें ना सुने। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन जो हमें कहता है, who administers the oath of office to the president, ठीक है। अब जो आ, कौन से एडमिनिस्ट्रेटर हैं, जो एडमिनिस्ट्रेटर्स है, तो वो क्या करते हैं, वो एक ओथ लेते हैं ऑफिस, कौन से ऑफिस में, प्रेसिडेंट के ऑफिस से। तो वो कौन है, आपके पास चार ऑप्शन देखिए, चार ऑप्शन है। तो सही आंसर जो होगा आप उसको टिक लगाइए, ठीक है, यानी कि कमेंट बॉक्स कमेंट्स में आप उसका आंसर दीजिए, ठीक है। तो क्या होगा सही आंसर? हमारा सही आंसर जो है A part, chief justice of India. चलिए नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन हमें पूछता है, an individual who is not a member of either house of parliament can be appointed a member of the council of ministers, but he has to become a member of either house within a period of. देखिए जो एक यानी कि पार्लियामेंट का जो हाउस होता है, अगर उधर का कोई मेंबर नहीं है, ठीक है, तो वहाँ पे जो अपॉइंट करेंगे वो करेंगे क्या, काउंसिल ऑफ मिनिस्टर्स, ठीक है। लेकिन जो वो हाउस है वो कितने दिन तक यानी कि कितना पीरियड उसका रहता है, तो ऑप्शन आपके पास चार है, देखिए वन मंथ, टू मंथ से थ्री मंथ, सिक्स मंथ्स, ठीक है। तो चार ऑप्शन है आपके पास। सही आंसर क्या होगा आपका? सही आंसर जो है यानी कि डी पार्ट, ठीक है, सिक्स मंथ का पीरियड होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, which one of the following does not constitute of electoral college for electing the president of India? ठीक है, जूम कम कर लेते हैं ताकि आपको चारों ऑप्शन क्लियरली दिखें। तो क्या है इसका सही आंसर?
तो सही आंसर जो है इसमें यानी कि डी, ठीक है, डी आंसर जो है आपका बिल्कुल सही है, जो कि लिखा है elected members of the legislative council, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, Who among the following enjoys the rank of the cabinet minister of the Indian Union? तो कौन सा रैंक है हमारे कैबिनेट मिनिस्टर का? देखिए आपके पास चार ऑप्शन है। तो सही आंसर जो होगा क्या है? सही आंसर जो है यानी कि B part, deputy chairman of the planning commission. Next question देखिए, the chief ministers of union territory where such a setup exist is appointed by the. तो किसके द्वारा ये अपॉइंट होते हैं हमारे जो यूटी के सीएम हैं? President, prime minister, lieutenant governor या मेजॉरिटी पार्टी इन लेजिस्लेचर। तो सही आंसर क्या है? सही आंसर जो है यानी कि सी पार्ट, लेफ्टिनेंट गवर्नर। तो इस वक्त हमारे लेफ्टिनेंट गवर्नर कौन है, तो वो आप मुझे कमेंट सेशन में ज़रूर बताएँ। बाकी आपको अगर किसी भी क्वेश्चन में डाउट आता है तो हमारा एक नया चैनल है जो कि टेलीग्राम का है, ठीक है, वो जाके आप ज्वाइन कर सकते हैं। वहाँ पे आपको कोई भी डाउट आता है तो आप उसको पूछ सकते हैं, ठीक है। तो देखिए ये क्वेश्चन जो है six, the five year term of the president is calculated from the. पाँच साल का जो टर्म रहता है इसका, प्रेसिडेंट का जो पाँच साल का टर्म रहता है तो वो कहाँ से स्टार्ट होता है? देखो कैलकुलेट कहाँ से करते हैं। ऑप्शन देखिए चार आपके पास है, first day of the month he assumes charge, या first day of the month following the month he assumes charge, या डे ही एज्यूम्स चार्ज, या day of his election result. सही आंसर क्या है आपके पास? यानी कि सी पार्ट जो है आपका बिल्कुल सही आंसर है, day he assumes charge. Next question है, which of the following is not true regarding the payment of the emoluments to the president. ठीक है, अब इनमें से कौन सी जो सही स्टेटमेंट नहीं है, किसके आगे ये रिगार्डिंग पेमेंट ऑफ अम्यूलमेंट्स के। ठीक है, देखो चार ऑप्शन है आपके पास। They do not require any parliamentary section, या they can be reduced during a financial emergency, या they are shown separately in the budget, या they are charged on the contingency fund of India. तो सही आंसर जो है आपके पास यानी कि डी पार्ट जो कि लिखा गया है they are charge on the contingency fund of India. Next question है आपके पास, which of the following appointment is not made by the president of India. ठीक है, अब इनमें से कौन सा अपॉइंटमेंट है जो कि प्रेसिडेंट, हमारे जो प्रेसिडेंट हैं इंडिया के, तो उन्होंने नहीं बनाया है। तो देखिए नीचे आपके पास ऑप्शन है स्पीकर ऑफ the Lok Sabha नहीं बनाया है, चीफ जस्टिस ऑफ इंडिया नहीं बनाया है, या chief of the air force, या चीफ ऑफ द आर्मी। सो जल्दी से आप कमेंट कीजिए ताकि मुझे भी पता चले कि कितने स्टूडेंट्स जो हैं इस वीडियो को या इस क्लास को देख रहे हैं और अपना स्कोर बता रहे हैं। ठीक है, तो सही आंसर क्या है इसका? सही आंसर है इसका यानी कि ए पार्ट। ठीक है, जो कि speaker of the Lok Sabha. Next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन पूछता है minimum age required to contest for presidentship is. अब इसमें एज कितनी होनी चाहिए? ऑप्शन देखिए, चार ऑप्शन है आपके पास। तो सही आंसर जो है यानी कि थर्टी फाइव ईयर्स। ठीक है, थर्टी फाइव ईयर्स जो एज है वो रिक्वायर्ड है यहाँ पे। नेक्स्ट है the power to grant pardons, reprieve और remission of punishment under article 72 is exercised by the president of India. Option चार दिए गए हैं, तो सही आंसर क्या होगा इसमें आपका? देखिए सही आंसर जो है यानी कि C part, on the advice of council of ministers. Next question है the only president of India who was elected unopposed is.
तो वो ऑप्शन देखिए चार आपके पास है, तो जो भी आपको आंसर आता है फटाफट नीचे लिखिए और क्वेश्चन नंबर 11 लिख के आप मुझे नीचे कमेंट बॉक्स में आंसर ज़रूर बताएं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन मैं आपको देती हूँ जो कि इलेवेंथ क्वेश्चन रहेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, who act as the president of India when neither the president nor the vice president is available. देखिए क्वेश्चन क्या पूछता है कि कौन सा एक्ट है, ये देखिए आपके पास चार ऑप्शन है, कौन सा एक्ट है ये, ये है आपका यानी कि B, chief justice of India. Next question करते हैं। नेक्स्ट है आपके पास which is true regarding the president of India. अब इसमें से ट्रू स्टेटमेंट बतानी है कौन सी है किसके रिगार्डिंग, प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया के रिगार्डिंग। तो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, तो सही आंसर क्या है आपके पास, सही आंसर आपका हो जाएगा यानी कि डी, ठीक है, डी जो है आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है आपके पास when the chairman of Rajya Sabha act as president the duties of the chairman are performed by. जब राज्यसभा के जो चेयरमैन हैं, ठीक है, तो वो अपनी ड्यूटी करते हैं कौन सा परफॉर्म्ड के द्वारा। ऑप्शन आपके पास चार हैं, सही आंसर क्या हो जाएगा, सही आंसर है आपके पास C, the deputy chairman. Next question है disputes regarding the election of the president and vice presidents are settled. अब अगर डिस्प्यूट हो रहा हो किसके रिगार्डिंग, इलेक्शन के रिगार्डिंग, किसके बीच, प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट के, ठीक है। ऑप्शन देखिए चार, in the Supreme Court, by the Election Commission, and next है by a parliamentary committee, and next is in the Supreme Court of High Court. तो क्या होगा सही answer? A part, in the Supreme Court. चलिए next question, what function is specially prescribed by the constitution for the vice president of India. चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, vice chancellorship of universities, chairman of Rajya Sabha, to assist the president in times of emergency, या नन ऑफ द अबव।
तो सही आंसर है आपका चेयरमैन ऑफ राज्यसभा। चलिए next, who elect the vice president. Option चार दिए गए हैं, the same electoral college will which elect the president, member of the Rajya Sabha and electoral college consisting of members of parliament या members of parliament at a joint meeting. तो सही आंसर है आपके पास सी, यानी कि an electoral college consisting of members of parliament. Next question करते हैं, the prime minister at the time of the appointment. देखिए आपके पास ये स्टेटमेंट दी है, सही आंसर जो है आपका 18 का, यानी कि ए पार्ट, ठीक है, ओनली वन। सो यहाँ पे पूछा गया है कि prime minister at the time किसको अपॉइंट करते हैं, तो देखिए यहाँ पे need not necessarily by be a member of one of the houses of parliament but must become a member of one house within six month, ठीक है। सो मैंने आपको पीरियड बताया था पीछे, तो वो था आपका सही आंसर। नेक्स्ट चलते हैं, the union council of ministers consist of, ये किसको कंसिस्ट करते हैं, तो वो है आपके कौन, यानी कि D part cabinet ministers, ministers of state and deputy ministers. चलिए नेक्स्ट है, the portfolios are elect allocated to the minister by. Option आपके पास दिए गए हैं यहाँ पे, तो सही आंसर जो है यानी कि बी पार्ट, ठीक है, the prime minister. Next question चलते हैं, the executive power is vested in the president but it is actually used by him on the advice of. Option the prime minister, B option the council of ministers and C option is parliament and last option जो है यानी कि नन ऑफ the above, ठीक है, इनमें से कोई भी नहीं। तो सही आंसर क्या है आपके पास, बी, यानी कि the council of ministers. Next question है आपके पास, an office of profit which disqualifies a person from being a member of the union or state legislature does not include office held under.
The option देखिए, ए ऑप्शन जो है the government of India and B option a state government, C option is a local authority and D option है आपके पास ऑल ऑफ दी अबव। ठीक है, जल्दी से दीजिए जी आंसर मुझे कमेंट बॉक्स में। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है, वीडियो को झट से लाइक कीजिए। ठीक है, फटाफट से वीडियो को लाइक कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। तो सही आंसर क्या है हमारा ट्वेंटी सेकेंड क्वेश्चन का, यानी कि a local authority. Next question देखते हैं, ministers may be chosen from. तो मिनिस्टर्स जो हैं वो किस में से चुने जाते हैं, लोकसभा, राज्यसभा या आउटसाइड आउटसाइड द लेजिस्लेचर। तो सही आंसर क्या आपके पास, यानी कि D, first, second and third. ठीक है, इन सबसे क्या है, मिनिस्टर को चुना जाता है। नेक्स्ट है, the ministers are individually responsible to. ठीक है, सो इंडिविजुअली के इसके मिनिस्टर्स के जिम्मेदारी जो है वो किसकी होती है, the president, house of people, prime minister, the house of which they are members. तो सही आंसर क्या है, यानी कि A, the president. Next question हमारे पास, ध्यान से सुनिएगा। Which one of the following powers can be exercised by both the president and the governor? तो ऑप्शन चार आपको दिए गए हैं। तो सही आंसर जो है इसका यानी कि सी पार्ट बिल्कुल सही आंसर है, power to commute a sentence of death in certain circumstances. Next question है, which one of the following statement is correct. अब इनमें से सही जो स्टेटमेंट है वो आपको बतानी है। तो सही वे मैं आपको बताऊं तो वो है आपकी यानी कि बी। ठीक है, तो लिखा क्या है, the governor of of the state holds his office during the pleasure of the president. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, Who was the member of the Rajya Sabha when first appointed as the Prime Minister of India? ठीक है, तो जो हमारे पहले प्राइम मिनिस्टर थे उन्होंने अपॉइंट किया था एक पहला राज्यसभा के मेंबर, तो उनका नाम जो था वो आपके पास दिया गया है ऑप्शन यहाँ पे। तो सही आंसर जो है वो जल्द से जल्द आप मुझे आंसर बताइए। तो वो है आपके कौन, Indira Gandhi. Next question है व्हाट इज ज़ीरो आवर। ठीक है, अब ज़ीरो आवर जो है वो क्या है? ऑप्शन है when the proposals of the opposition are considered. B option है when matters of utmost importance are raised. C option है interval between the morning and afternoon session. And D option है when a money bill is introduced in the Lok Sabha. तो सही आंसर जो है यानी कि बी पार्ट हो गया हमारा, when matters of utmost importance at raised. Next question है who was the first speaker of the Lok Sabha. So इस क्वेश्चन का आप स्टूडेंट मुझे दीजिएगा आंसर। ठीक है, तो जैसे ही आपको इस क्वेश्चन का आंसर लिखना है सबसे पहले आपको क्वेश्चन नंबर वहाँ पे लिखना पड़ेगा कमेंट सेशन में, देन आप मुझे इसका आंसर बताइएगा। ठीक है, तो इसमें पूछा है फर्स्ट स्पीकर कौन है लोकसभा के, वो आप मुझे बताइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है the Lok Sabha is called in session for at least how many times in a year. ठीक है, तो कितने साल के लिए ये जो सेशन है लोकसभा का रहता है? देखिए ऑप्शन आपके पास है ट्वाइस यानी कि दो साल के लिए, बी वंस एक साल के लिए, सी जो है थ्राइस लिखा है यानी कि तीन साल के लिए, एंड डी जो लिखा है यहाँ पे फोर टाइम्स। ठीक है, फोर ईयर के लिए। तो क्या है इसका सही आंसर? सही आंसर जो है यानी कि सी पार्ट। ठीक है, थ्री इयर्स के लिए। नेक्स्ट है what is the minimum percentage of seats a party should get to be reorganized recognized as the opposition party in the legislature. ठीक है, तो मिनिमम परसेंटेज बतानी है हमें उस सीट्स की। ठीक है, तो क्या है आपके पास ऑप्शन? चार ऑप्शन दिए गए हैं, बीस परसेंट, पंद्रह परसेंट, दस परसेंट या नो सच लिमिट। तो क्या है सही आंसर? यानी कि C part ten percentage. Next question की ओर चलते हैं। Amongst the following for whose removal parliament resolution is not needed. ठीक है, अब इनमें से कौन से ऐसे पार्लियामेंट का है जो यानी कि उनको रिसोल्यूशन के लिए उनको किसी की ज़रूरत नहीं है, तो वो है आपके यानी कि chief election commissioner, governor of a state या सी जज of supreme court and D is comptroller and auditor general.
ठीक है, चार ऑप्शन हो गए आपके पास। तो सही आंसर क्या है आपका? यानी कि B, governor of a state. Next question की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपके पास, यानी कि द जजेस of the Supreme Court take an oath और affirmation before entering upon office conducted by. ठीक है, जो हमारे सुप्रीम कोर्ट के जज हैं उन्होंने एक ओथ लिया था। कहाँ ओथ यानी कि या इसको एफर्मेशन भी कहते हैं। ठीक है, तो ये लिया था सुप्रीम कोर्ट ने। तो कहाँ पे लिया था ये? तो किससे पहले लिया था ये इन्होंने? जब इन्होंने एंट्री की थी अपने ऑफिस में, उससे पहले एक ये ओथ लेते हैं जजेस। तो वो लेते हैं कहाँ पर, कौन से ऑफिस में, कौन सा ऑफिस जो है वो कंडक्ट करवाता है? तो वो है आपके पास A option chief justice of India के ऑफिस, या प्रेसिडेंट और वाइस प्रेसिडेंट, या सी ऑप्शन प्रेसिडेंट और some person appointed by him, and D option जो है आपके पास नन ऑफ the above. तो क्या है सही आंसर? यानी कि सी पार्ट प्रेसिडेंट और some person appointed by him. Next question है आपके पास, to whom does a जज of a Supreme Court address his resignation if he wants to leave office before his term is complete? ठीक है, सो अगर जो सुप्रीम कोर्ट के जो जज होते हैं अगर उनको रेजिग्नेशन देना हो, ठीक है, अगर वो चाहते हो कि ऑफिस वो छोड़ना हो, सो उससे पहले कुछ टर्म्स होती हैं जो कि उनको कंप्लीट करनी पड़ती हैं। ठीक है, तो देखिए ऑप्शन है आपके पास chief justice of India, prime minister, president या यूनियन लॉ मिनिस्टर्स। तो क्या है सही आंसर? यानी कि C part president. Next question है आपके पास, if the president wants to resign from office he may do so so by writing to the. ठीक है, अब इसमें पूछा है कि अगर जो प्रेसिडेंट है वो चाहते हैं रिज़ाइन देना ऑफिस से, तो ठीक है, उनको क्या लिख के देना है, किसको लिख के देना है? तो वो आपके पास ऑप्शन है चार, यानी कि ए ऑप्शन वाइस प्रेसिडेंट। ठीक है, बी ऑप्शन क्या है? Chief justice of India, C option है prime minister, and D option है आपके पास स्पीकर ऑफ लोकसभा। ठीक है, तो मैंने आपको बताया क्वेश्चन में क्या पूछा है कि अगर प्रेसिडेंट चाहते हैं कि हमें रिज़ाइन देना है, ठीक है, तो उनके, उनको कौन से ऑफिस में जाके या किसके द्वारा जो है उनको वो रिटर्न में देना पड़ता है। ठीक है, तो क्या है वो है आपके पास यानी कि ए पार्ट वाइस प्रेसिडेंट। ठीक है, वाइस प्रेसिडेंट हो गया हमारा सही आंसर। तो ये थे आज के हमारे यानी कि JKP BORDER BATTALION के कुछ एमसीक्यूज़। ठीक है, तो बाकी मैं आपके लिए मॉक ला, लाती रहती हूँ। बाकी जो हमारी क्लासेस चल रही हैं डेली वाइज तो वो डेली चलेंगी। आ, कल मैं अपलोड नहीं कर पाई थी क्योंकि कल भी मेरी क्लासेस थी, सो इसलिए मेरे को टाइम नहीं लगा, मेरी सॉरी मेरा एग्ज़ाम था कल। तो हमारी क्लासेस यूं ही लगातार चलती रहेगी, आप चैनल पर बने रहिए, यानी कि हमारे साथ बने रहिए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए और एक लाइक भी ज़रूर कीजिए वीडियो को। और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज की हमारी क्लास यहाँ पे ही ख़त्म होती है। Bye bye, take care.